किसान आंदोलन पर कंगना रनोत ने फिर दिया बड़ा बयान कंगना रनोत ने बढ़ाई बीजेपी की टेंशन भाजपा नेता चुप कॉंग्रेस हमलावर जी हाँ, हर्याणा के लोगसभा चुनावों में 10 सीटों से खिसक कर पाथ सीटों पर आई भाजपा की टेंशन इस बार विधान सभा चुनावों में साफ देखने को मिल रही है, हाला कि भाजपा नेता इस बात को नकारते हुए भी दिखाई दे रहे हैं लोगसभा चुनावों में भाजपा को किसानों की नराजगी का सामना करना पड़ा था जिसे देखते हुए हर्याना सरकार अपकी बार विधान सभा चुनावों में किसानों को अपनी और आकरशित करने के लिए हर तरह के तरीके अपना रही है लेकिन क्या भाजपा किसानों को खुश करने में काम्याब होगी ये सवाल इसलिए क्योंकि हाली में एक इंटर्विव में भाजपा सांसद कंगना रनोत ने एक ऐसा बयान दिया जिससे भाजपा की मुश्किले बढ़ सकती है जी हाँ कंगना रनोत ने कहा कि अगर हमारा शिशने ततव मजबूत नहीं रहता तो किसान आंदोलन के दुरान पंजाब को भी बांगलादेश बना दिया जाता पंजाब में किसान आंदोलन के नाम पर उपद्रवी हिंसा फैला रहे थे वहां रेप और हत्याय हो रही थी बीजेपी के नेताओं ने विधान सबाचनावों को देखते हुए चुपी सादली है लेकिन कॉंग्रिस नेता भाजपा पर हमलावर है सबसे पहले आप राणिया से विधान सबाचनाव में ताय ठोक रहे सर्वमित्तर को सुनिए जिनोंने कंगना से कई सवाल पूछे है बीजेपी को इस बारे में सोचना चाहिए और इस लेडी पर कारवाई करने चाहिए क्योंकि अगर ये ऐसा ही बोलती रहेगी तो यहीं लगेगा कि ये बीजेपी की एक प्लानिंग है और अगर ये बोल रही है कि चाइना का हाथ अमेरिका का हाथ तो सरकार आपकी है आप पता लगाएं, क्या हाथ है उनका, या यह जो कह रही है कि किसानों की उस वक्त एक बड़ी प्लानिंग थी, क्या प्लानिंग थी मैडम, आपके पास इंटेलिजन्स है, सरकार आपकी है, तो आपको पता होना चाहिए कि क्या प्लानिंग थी, और अगर कोई प्लानिंग तो आप सामनी लेकर आओ, क्यों ने लेकर आतें? तो ये लगातार गलत ब्यान बाजी और किसानों के प्रती ऐसा बोलना ये दर्शाता है कि कहीं न कहीं इनको कोई न कोई दिशा निर्देश है, इस पर लगाम लगनी चाहिए और इस पर कारवाई होनी चाहिए, बकायदा प लिथा के ब्यान को स्पॉट करती है, मैंने सुना है कि बीजेपी ने इस बियान से किनारा करने से बात नहीं बनेगी, इस बियान से देश में महाल खराब हो सकता है, और आजपता पेड़ा हो सकती है, एक बार फिर देश का किसान उसका गुसा सामनी आ सकता है, इसलिए प्रवाजपा ने तो हमेशा हमारे अंदाताओं पर जूट, फरेब, साजिश और अत्याचार किये हैं। और एक बार फिर हमारे अंदाताओं पर बीजेपी की सांसद ने अंगल आरोप लगाया है। सवाल ये है कि क्या कंगना ने बीजेपी की चुनावी रणनीती के हिसाब से किसान पर ये घटिया आरोप लगाया है। क्या कंग्ना के सिर्फ शब्द है या फिर कोपी किसी और ने लिखी है। अगर नहीं तो फिर देश के प्रधान मंत्री, हर्याना की मुख्य मंत्री और तमाम बीजेपी सांसद विधाय किस मसले पर खामोश क्यों हैं। कंगना के इस बयान के बाद किसानों में फिर से भाजपा के खिलाफ गुसा फूट पड़ा है। ये भी बता दे कि कंगना का अविवादों से पूराना संबंध है। इससे पहले भी वो आंदोलन कारी किसानों के तुलना खालिस्तानी आतंकियों से कर चुकी है। इसके अलावा किसान आदोलन के वक्त कंगना जे सोशल मीडिया पर एक पोस्ट की थी जिसमें लिखा था कि किसानों के परदशन में शामिल हुई ये महिला वही मशूर बिल्किस दादी हैं जो शाहिन बाग के परदशन में थी जो सो रुपे लेकर उपलब्ध हैं। इस बयान पर करीब तीन महिने पहले चंदिगड एयरपोर्ट पर CISF की महिला कॉंस्टेबर कुलविंदर कोड ने कंगना को थपट जड़ा था। महिला की वीडियो भी सामने आये थी जिसमें वो कह रही थी कि कंगना ने जब किसान आंदोलन में शामिल महिला को सो सो रु उठाते हैं और क्या हल्याना भाजपा के नेता इस बयान पर प्रतिक्रिया देते हैं आपका कंगना के इस बयान पर क्या कहना है कोमेंट करके जरुर बताएं दा मसला को सब्सक्राइब फोलो और लाइक करना ना भूले